नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel technical Abhishek Rajak में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि यूपी बोर्ड की परीक्षाएं अब कब से होंगी। जैसा कि आप सभी को पता होगा, आपकी जो बोर्ड एग्जाम थी वो 24 अप्रैल से होना निश्चित हुई थी, लेकिन यूपी पंचायत चुनाव के कारण अब डेट को बदल दिया जाएगा। तो चलिए जान लेते हैं कि कब से आपकी अब परीक्षाएं स्टार्ट होंगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं, इस वक्त हम एक न्यूज़पेपर का आर्टिकल पढ़ रहे हैं, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर का, जिसमें बताया गया है यूपी बोर्ड परीक्षा 8 मई से कराने का प्रस्ताव, सीएम योगी की सहमति के बाद आएगी डेट शीट। तो मैं आपको बता दूं, जैसा कि कहा गया था यूपी बोर्ड के द्वारा कि अगर 24 अप्रैल को पेपर नहीं होता है तो मई के पहले सप्ताह या सेकेंड वीक में आपका एग्ज़ाम करा लिया जाएगा। तो चलिए यहाँ से पूरी खबर को पढ़ लेते हैं। तो सबसे पहले यहाँ देख सकते हैं, लिखा गया है, उत्तर प्रदेश में माध्यमिक शिक्षा परिषद की ओर से कराई जाने वाली हाई स्कूल इंटरमीडिएट परीक्षा 2021 का आयोजन 8 मई से कराना प्रस्तावित है। इसके लिए माध्यमिक शिक्षा विभाग मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा सहमति मिलने के बाद ही परीक्षा की स्कीम जारी करेगा। इससे पहले बोर्ड परीक्षा का आयोजन 24 अप्रैल से 12 मई तक कराने के लिए प्रस्तावित थी, लेकिन प्रदेश में चल रहे पंचायत चुनाव के मद्देनज़र इन बोर्ड परीक्षाओं को कुछ अरसे के लिए स्थगित कर दिया गया है। तो मैं आपको बता दूं, यहाँ पे जैसा कि बताया जा रहा है कि पहले जो आपका एग्ज़ाम था वो 24 अप्रैल से स्टार्ट होता और 12 मई को ख़त्म हो जाता, लेकिन पंचायत चुनाव के कारण अब आपका जो एग्ज़ाम है वो 8 मई से स्टार्ट हो जाएगा। हालांकि यह प्रस्ताव अभी भेजा गया है, योगी आदित्यनाथ के सहमति के बाद ही 8 मई को आपका एग्ज़ाम स्टार्ट होगा। तो यहाँ पे जैसे ही योगी आदित्यनाथ द्वारा इस पर सहमति बन जाती है तो उसके बाद आपका स्कीम जारी हो जाएगा। इसका मतलब 8 मई के बाद आपका कभी भी स्कीम आ सकता है, यहाँ पे ये बताया गया है। उसके बाद देख सकते हैं नीचे लिखा गया है, उत्तर प्रदेश में कुछ दिनों पहले तक हाई स्कूल और इंटरमीडिएट की होने वाली वार्षिक बोर्ड परीक्षाओं को अप्रैल में आयोजित किए जाने की उम्मीद लगाई जा रही थी, लेकिन अब माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की तरफ से इस परीक्षा का आयोजन 8 मई से कराए जाने के लिए प्रस्ताव भेज दिया गया है। परीक्षा कराए जाने के इस प्रस्ताव पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सहमति मिलने के बाद ही माध्यमिक शिक्षा विभाग द्वारा परीक्षा का आयोजन की तैयारियां शुरू की जाएंगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं, ये बताया जा रहा है कि आपकी जो परीक्षा है वो 8 मई से स्टार्ट होगी। हालांकि इस प्रस्ताव को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी के पास भेज दिया गया है। अगर वह इस पे सहमति मिल जाती है तो जान लीजिए कि आपका जो एग्ज़ाम है वो 8 मई से स्टार्ट हो जाएगा। तो ये छोटा सा अपडेट था, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।